हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे हैं एकदम। चलिए आज हम लोग एक छोटा सा कंसेप्ट डिस्कस करने वाले हैं फाइव मिनट्स का, और बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। और उसके बाद में हम लोग एक जर्नल के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने वाले हैं। और ये खाली जर्नल का एक क्वेश्चन नहीं होगा, बल्कि इसके अंदर हम बहुत सारी चीज़ें रिकैप भी करेंगे और काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन के साथ में, जो पॉइंट्स हमने प्रीवियस क्लासेस में, प्रीवियस video lectures में ऑलरेडी कवर किए हैं, वही पॉइंट्स हम डिस्कस करने वाले हैं। सिर्फ एक नया पॉइंट जो अभी क्लास के स्टार्टिंग में ही हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है अकाउंट्स के अंदर, और कोई भी फर्म या इंस्टीट्यूशन जब अपना अकाउंट्स बनाता है तो हमेशा फर्स्ट डे यही एंट्री पास की जाती है। इतनी इंपॉर्टेंट एंट्री ये होती है। चलिए बात करते हैं इस एंट्री का बैकग्राउंड समझते हैं हम लोग पहले। आ, आप लोगों ने हर साल एक जो होता है आ, क्लास है वो आप क्लियर करते हो और नेक्स्ट क्लास में प्रमोट हो जाते हो, फिर आप एक क्लास क्लियर करते हो, फिर नेक्स्ट क्लास में, जैसे आपने नाइन्थ क्लियर किया, टेंथ में आए, टेंथ से आप लोग अभी इलेवेंथ में आ चुके हैं, इलेवेंथ से आप लोग ट्वेल्थ में जाओगे। तो क्वेश्चन सिंपल सा एकदम कि हम लोग क्या करते हैं, नाइन्थ वाले रजिस्टर को क्या टेंथ में कंटिन्यू कर लेते हैं या फिर टेंथ के लिए नए रजिस्टर बनाते हैं, और फिर टेंथ से इलेवेंथ में क्या करते हैं हम लोग। तो सर हमने हर साल क्या किया है, नए रजिस्टर्स मेंटेन किए हैं। अभी आप देखोगे आपने इलेवेंथ के लिए अकाउंट्स का ऑलमोस्ट बच्चों ने एक नया अच्छा सा रजिस्टर बना लिया है। ऐसा तो नहीं है कि कोई बच्चा एसएसटी का साइंस के रजिस्टर में ही उसने पीछे जगह पड़ी थी और टेंथ वाले रजिस्टर में ही इलेवेंथ का काम करना स्टार्ट कर दिया है। नहीं, हमने क्या किया था, हमने एकदम नया रजिस्टर बना लिया है। तो ठीक वैसे ही जैसे आप हर साल एक नया रजिस्टर मेंटेन करते हो, अकाउंट्स के अंदर भी उसी तरह से हर फाइनेंशियल ईयर एंड होने के बाद में नए फाइनेंशियल ईयर से नए रजिस्टर्स मेंटेन किए जाते हैं, नए अकाउंट्स मेंटेन किए जाते हैं। पुराने अकाउंट्स क्लोज हो जाते हैं, नए अकाउंट्स फिर से स्टार्ट हो जाते हैं, तो रजिस्टर्स चेंज होते रहते हैं। तो अभी एक वर्ड बोला मैंने, financial year. What is financial year? A year starting from first of April ending on thirty first March is known as financial year. तो अकाउंटिंग के अंदर हमेशा जो प्रॉफिट है वो ट्वेल्व मंथ्स के पीरियड के लिए कैलकुलेट किया जाता है, और ट्वेल्व मंथ्स के पीरियड को ही हम लोग क्या बोलते हैं, फाइनेंशियल ईयर बोलते हैं। ये फाइनेंशियल ईयर कंट्री वाइज अलग-अलग हो सकता है। अभी मैंने अप्रैल टू मार्च बोला, वही आप अगर यूएसए जाओगे तो आपको वहां पे जनवरी टू दिसंबर देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग कैलेंडर ईयर बोलते हैं। ठीक है, तो इंडिया के अंदर बाय डिफॉल्ट आपका अकाउंटिंग ईयर जो है वो आपका कब से रहने वाला है, वो आपका अकाउंटिंग ईयर रहने वाला है वन फर्स्ट अप्रैल 2019 से अगर बात करें तो 2019 टू 31 मार्च 2020, ठीक है। ये एक फाइनेंशियल ईयर हो गया। ये स्टार्ट कब हुआ? फर्स्ट अप्रैल को, ये इसका बिगिनिंग है। और इसका एंड कब हुआ? थर्टी फर्स्ट मार्च को। अब फिर फिर क्या होगा उसके बाद में फर्स्ट अप्रैल 2020 से नया ईयर स्टार्ट हो जाएगा और ये ईयर कब एंड होगा? थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को। तो ये एक अलग फाइनेंशियल ईयर हो गया। तो अब ये मैं क्या कह रहा हूँ आपको कि ये जब ईयर एंड होगा तो यहाँ पे एक बार के लिए सारे अकाउंट्स क्या कर दिए जाएंगे, क्लोज कर दिए जाएंगे। और फिर वो अकाउंट्स क्लोज होने के बाद में कुछ अकाउंट्स के बैलेंसेज को यहाँ पे वापस से क्या कर लिया जाएगा, कैरी फॉरवर्ड कर लिया जाएगा। इसको आ, जो है अकाउंट्स के अंदर फर्स्ट डे हम लोग कैरी फॉरवर्ड कर लेते हैं। चलो अब समझते हैं इसको। तो आपने जब थर्टी फर्स्ट मार्च आया, जैसे ही ये फाइनेंशियल ईयर आपका कंप्लीट होने वाला है, अब मुझे बताना आप लोग क्या करोगे, बुक्स को क्लोज करेंगे। तो बुक्स क्लोज करेंगे तो क्या हमारी सारी की सारी एसेट्स, सारी लाइबिलिटीज क्लियर हो जाएगी या कुछ बैलेंसेज बचे हुए रहेंगे? ऑफ कोर्स बचे हुए रहेंगे। हम लोग अपनी मशीन्स को क्लोज तो नहीं कर देंगे, खाली उनको बुक्स के अंदर क्लोज कर रहे हैं। मशीन्स हमारे पास अभी भी है, जिन लोगों से हम पैसे मांगते हैं उनसे हमें पैसे लेने हैं, ठीक है। तो यानी कि कहने का मतलब है कि आपकी जो एसेट्स हैं, लाइबिलिटीज हैं और capital, assets, liabilities and capital, ये तीन चीजें ऐसी हैं जो आपकी क्लोज नहीं हो सकती है। इनको खाली बुक्स के अंदर क्लोजिंग एंट्री की जाती है, फिर इनको वापस से नेक्स्ट ईयर को क्या करना पड़ता है, कैरी फॉरवर्ड करना पड़ता है। तो आपने क्या करना है, थर्टी फर्स्ट मार्च को क्लोज करना है। क्लोज करना आपको सिखाएंगे समराइजिंग के चैप्टर के अंदर, अभी बहुत काफी टाइम बाद सीखेंगे, तो अभी क्लोजिंग नहीं सीखेंगे हम लोग। लेकिन आपने क्लोज कर दिया है यहाँ पे, और क्लोज करने के बाद में फर्स्ट अप्रैल को वापस से उनको जब कैरी फॉरवर्ड करते हैं तो एक एंट्री डाली जाती है बुक्स के अंदर, फर्स्ट अप्रैल को ही वो एंट्री डाल दी जाती है। उस एंट्री को हम लोग बोलते हैं Opening entry. क्या वापस से सुनेंगे, on thirty first March we close all the accounts and carry forward the balances of assets, liabilities and capital to the next financial year on 1st April, and one entry is passed on that date for carry forward of previous year balances and that entry is known as opening entry. तो पिछले साल के बैलेंसेज को करंट ईयर के अंदर कैरी फॉरवर्ड करने के लिए एक एंट्री की जाती है, उस एंट्री को बोलते हैं Opening entry. और ये Opening entry केवल और केवल एग्जिस्टिंग फर्म्स को ही करने की जरूरत है। जो फर्म इसी साल बनी है उसका तो बिजनेस स्टार्ट हुआ है तो पिछले कोई बैलेंसेज नहीं होंगे, लेकिन जो फर्म प्रीवियस ईयर से चल रही है या फिर बहुत सालों से चल रही है उस फर्म में हमेशा फर्स्ट अप्रैल को क्या करेंगे, Opening entry बनाएंगे। क्या क्या चीजें, एसेट्स, लाइबिलिटीज और कैपिटल, ये एक बैलेंस इनके हमेशा होते हैं। नॉमिनल अकाउंट्स जो भी होते हैं, सैलरी, रेंट और इनको कैरी फॉरवर्ड नहीं करना होता है, ये वहीं पे क्लोज हो जाते हैं। लेकिन एसेट्स का बैलेंस है आपके और लाइबिलिटीज के बैलेंस है और कैपिटल का बैलेंस है, इनको हम लोग कैरी फॉरवर्ड कर लेते हैं और Opening entry करके जर्नल के अंदर रिकॉर्ड करते हैं। सर Opening entry बनाते कैसे हैं? तो Opening entry बनाने के लिए आ, देखना क्या है फंडा। ये है अपने पास एसेट्स, और एसेट्स किसी भी फर्म की हमेशा इक्वल टू होती है लाइबिलिटीज के प्लस कैपिटल, ठीक है। यानी कि कितना लोग आउटसाइडर अपने से पैसा मांगते हैं और कितना मालिक अपने से पैसा मांगते हैं, ये इन्होंने जितना पैसा दे रखा है वही बिजनेस की एसेट्स होती है, ठीक है। ये डबल एंट्री सिस्टम का ड्यूल एस्पेक्ट प्रिंसिपल का रूल है। एसेट्स हमेशा लाइबिलिटीज प्लस कैपिटल के इक्वल होगी और इनका बैलेंस जो बचा हुआ होता है उसको हम लोग कैसे लिखेंगे, तो सीधा सा फंडा है, एसेट्स को हमेशा हम लोग क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। एसेट्स का बैलेंस कौन सा होता है, हमेशा डेबिट बैलेंस होता है, इसलिए सारी एसेट्स को Opening entry के अंदर इंडिविजुअली डेबिट कर देंगे। जो जो एसेट्स है टोटल करके नहीं, एक एक अलग अलग एसेट्स को अलग अलग बैलेंस के साथ राइट डाउन करेंगे और जितनी भी लाइबिलिटीज है उनको हम लोग क्रेडिट कर देंगे और कैपिटल का बैलेंस भी क्या होगा, क्रेडिट होगा। और बहुत बार आपको क्वेश्चन के अंदर कैपिटल का बैलेंस गिवन ही नहीं होगा, तो जब भी कैपिटल का बैलेंस गिवन नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, एसेट्स में से लाइबिलिटीज लेस कर देंगे, तो डिफरेंस अमाउंट होगा वो क्या होगा आपका, कैपिटल। तो अगर किसी भी एंट्री के अंदर या किसी क्वेश्चन के अंदर अगर अपने को कैपिटल गिवन नहीं है तो इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो कैपिटल होगा, क्योंकि ये हमेशा इक्वल रहेगा, डेबिट क्रेडिट इक्वल रहेगा। क्लियर हुआ? तो Opening entry करना एकदम सिंपल है। जो भी एसेट्स है आपके पास में वो सारी डेबिट कर दो, जो भी लाइबिलिटीज है वो क्रेडिट कर दो, डिफरेंस अमाउंट कैपिटल क्रेडिट कर दो, ये बन गई Opening entry. और ये एसेट लाइबिलिटीज के बैलेंस कहाँ से आएंगे, प्रीवियस ईयर से आएंगे, क्वेश्चन में अपने को गिवन होंगे। चलिए अब अपना वो क्वेश्चन है वो प्रैक्टिस कर लेते हैं। बस इतना सा था Opening entry, Question practice करते हैं जर्नल का। ये देखिए ये क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है इस आप लोग एक बार अच्छे से रीड कर लीजिए, या तो पॉज करके रीड कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप इसका। उसके बाद में हम लोग ये क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। चलो हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। जर्नल का फॉर्मेट है वो मैंने आपके लिए पहले से बना के रखा है। आ, क्या क्या कॉलम्स होते हैं जर्नल के अंदर, डेट होता है, पर्टिकुलर्स होता है जहाँ पे एंट्री लिखी जाती है, फिर लेजर फोलियो जो अपने को अभी यूज नहीं करना है, पेज नंबर लिखे जाते हैं लेजर के, और ये अमाउंट होता है डेबिट क्रेडिट। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है the following balances appeared in the books of Raja store. तो हम लोग किसके लिए जर्नल बना रहे हैं, मालिक का नाम क्या है, राजा। तो यहाँ लिखेंगे जर्नल ऑफ राजा स्टोर। उसके बाद में लिखा है कि ये बैलेंस जो है वो गिवन है, तो एसेट्स दी हुई है, लाइबिलिटीज दी हुई है, और एसेट्स एंड लाइबिलिटीज अगर अपने को गिवन है तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, Opening entry बनानी पड़ेगी। दो ही तरह से क्वेश्चन स्टार्ट होता है, या तो लिखा होता है कि बिजनेस स्टार्टेड, तो यानी कि नया बिजनेस हुआ है, Opening entry नहीं होगी, और अगर बिजनेस एग्जिस्टिंग है तो उसके अंदर हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ एसेट्स और लाइबिलिटीज होगी। तो एसेट्स एंड लाइबिलिटीज अगर गिवन है तो सबसे पहला काम Opening entry बनाएंगे। तो ये नया ईयर स्टार्ट हो रहा है अपना टू थाउजेंड ट्वेंटी, और टू थाउजेंड ट्वेंटी के अंदर अप्रैल फर्स्ट को सबसे पहले हम लोग बनाएंगे Opening entry. तो Opening entry कैसे बनाते हैं वो हम समझ रहे हैं। तो जितनी भी एसेट्स दे रखी है वो सारी एसेट्स डेबिट कर दो। Cash account debit, bank balance यानी बैंक अकाउंट डेबिट, बैंक में दस हजार रुपये पड़े हैं अपने, स्टॉक अकाउंट डेबिट, डेटर्स, जो भी एसेट्स है सारी एसेट्स इंडिविजुअली डेबिट करनी है। तो डेटर्स के देखो फोर्टी थाउजेंड है, लेकिन डेटर्स के नाम दिए हुए हैं पी और क्यू, तो डेटर्स नहीं लिखेंगे, उनके नाम लिखेंगे पी एंड क्यू। डेटर्स क्या होते हैं, वो लोग, वो कस्टमर्स जिनको हम उधार पे माल बेचते हैं, उनसे हमें पैसा लेना है, इसलिए वो हमारी एसेट्स हैं। तो पी क्यू इतनी एसेट्स हैं। फिर सारे क्रेडिट लाइबिलिटीज सारी क्रेडिट कर देंगे। तो लाइबिलिटीज क्या क्या है अपने पास, एक तो बैंक से लोन ले रखा है तो बैंक लोन अकाउंट। फिर क्या लाइबिलिटी है, क्रेडिटर्स है, क्रेडिटर्स के नाम लिखेंगे, चिंटू है और मिंटू है। ठीक है, तो अमाउंट है वो लिख देते हैं अब हम लोग।
ठीक है, ये सारे अमाउंट लिख दिए हैं। अब आप लोगों को टोटल करना है, एसेट्स का टोटल करो फटाफट से, 24, 40, 40, 40, 85, 90, 100, 1,10,000। लाइबिलिटीज का हो रहा है 35,000, यानी कि डिफरेंस आ रहा है, तो जो डिफरेंस है वो कैपिटल होगा। सर ये कैपिटल ही क्यों होता है? क्योंकि बेटा कैपिटल किसी भी बिजनेस के अंदर होता ही है, मस्ट होता है कैपिटल। बिजनेस में सबसे पहले पैसे कौन लगाता है? ओनर। तो अगर कोई भी डिफरेंस आ रहा है तो लाइबिलिटी में क्या डिफरेंस में लिखेंगे? कैपिटल लिखेंगे हमेशा। तो कैपिटल कैलकुलेट करो फटाफट से, कितना हो गया? 75,000। ये कैसे कैलकुलेट किया, ये मैं यहाँ हिंट के लिए आपके लिए लिख देता हूँ कि आपकी टोटल थी एसेट्स की 1,10,000 और आपकी लाइबिलिटीज की टोटल थी 35,000। तो बाकी का जो पैसा है वो किसने लगा रखा है? मालिक ने लगा रखा है, तो हमने लिख दिया टू कैपिटल। ठीक है, ये हो गया इसका नरेशन हम लोग लिख सकते हैं, being opening balances brought forward. ठीक है, और बड़ा नरेशन लिखना हो तो लिख सकते हैं opening balances of assets, liabilities and capital brought forward. ठीक है, चलो ये बन गई Opening entry. तो Opening entry कभी भी किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको एसेट्स लाइबिलिटीज के बैलेंस गिवन हो तो समझ लेना कि Opening entry करनी है सबसे पहले। अब उसके बाद में ईयर स्टार्ट हो चुका है, अब ट्रांजेक्शन्स दे रखे हैं। तो सबसे पहले अप्रैल 2 का ट्रांजेक्शन, क्या ट्रांजेक्शन गिवन है? ट्रांजेक्शन दिया हुआ है purchase goods from Kunal for rupees 10,000, trade discount है 10% और कैश डिस्काउंट है 2%, पेड 60% अमाउंट इमीडिएटली, 60% अमाउंट इमीडिएटली पे किया है। तो ये देखना परचेज की एंट्री है। आप लोगों को बताया था मैंने एक शॉर्टकट फंडा कि जब भी परचेज करे टीडी सीडी इमीडिएट पेमेंट सारी चीजें जब हो मिक्सअप, तो एकदम सिंपल सा फंडा है, परचेज अकाउंट है वो डेबिट होना है, गुड्स आ रहे हैं और कितनी वैल्यू से डेबिट होना है, इनवॉइस प्राइस से। और इनवॉइस प्राइस क्या होता है, MRP list price less trade discount. तो एमआरपी में से ट्रेड डिस्काउंट लेस करें तो ये हो गया 9000। अब बाकी की सारी चीजें क्या होनी है, क्रेडिट होनी है। तो जितना उसको पैसा दिया टू कैश, जितना डिस्काउंट मिला डिस्काउंट, और जितना उधारी पे है तो उतने के लिए उसका नाम आ जाएगा। किसका नाम आएगा, कुणाल का नाम आ जाएगा। ठीक है, अब ये तीनों अमाउंट है वो अपने को कैलकुलेट करने पड़ेंगे। तो ये देखना यहाँ पे सोल्व करते हैं इसको, 9000 हो गया टीडी लेस करके। अब इसमें से पेमेंट का क्या बोला है, कह रहा है 60% अमाउंट, तो 9000 का 60% हो गया 5400 और बाकी का हो गया उधार पे यानी 3600। अब 54 पे सीडी मिल जाएगा। सीडी हमेशा किस पे मिलता है, यहाँ नहीं मिलेगा, सीडी हमेशा जितना कैश में हो उतने पे मिलता है। तो सीडी कितना हो गया 2% से 108, तो ये अमाउंट हो गया आपका 5298।
चलो इसको लिख देते हैं फटाफट से, सॉरी 5292 ये हो गया। उसके बाद में है next entry sold goods to P for rupees eight thousand. इस एंट्री में कुछ भी समझने लायक नहीं है, एकदम सिंपल है। बस इतना सा पॉइंट है कि जब भी पार्टी का नाम गिवन हो और केस क्रेडिट कुछ नहीं लिखा हो तो हमेशा मान के चलते हैं एंट्री किस पे है, क्रेडिट के ऊपर है। तो पी को सेल्स किया है, एंट्री हो जाएगी पी रिसीवर है, पी डेबिट टू सेल्स और अमाउंट है आपका 8000। ये डेट लगा देंगे अप्रैल 5, ठीक है। तो ये अपनी एंट्रीज अप्रैल 5 तक कंप्लीट हो गई। उसके बाद अपने आ जाते हैं अप्रैल 7 पे। यहां से अप्रैल 7 में क्या एंट्री लिखी हुई है कि received rupees thirty thousand from P in full settlement of his account. P से तीस हजार रुपए फुल सेटलमेंट में मिल गए। जब भी फुल सेटलमेंट वर्ड आता है मतलब डिस्काउंट होता है। कौन सा डिस्काउंट होता है? Cash discount. चलो इसको रिकॉर्ड करते हैं फटाफट से। तो कितने रुपए रिसीव हो रहे हैं? 30,000। अब क्वेश्चन ये है कि सर 30,000 तो उसको हमने सेल ही नहीं किया था, पी को सेल कितना किया था? 8,000। लेकिन अगर अपने देखते हैं तो पी से पहले से कितने रुपए मांग रहे थे? 24,000 रुपए। ये लास्ट ईयर के पेंडिंग पड़े थे और करंट ईयर में और उसको सेल्स कर दिया 8,000, तो टोटल कितना हो गया? 32,000। तो 32 के बदले में पी ने अपने को दे दिया कितना? 30,000। तो बाकी का 2,000 रुपए क्या हो गया? डिस्काउंट। और पी को कर देंगे क्रेडिट क्योंकि पी है गिवर 32,000 से। कैश को डेबिट क्यों किया? Debit what comes in. उसके बाद है नेक्स्ट एंट्री अपनी अप्रैल 10 को। बैंकिंग एंट्रीज भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, तो बैंक की एंट्री भी यहाँ पे आ रही है। देखो क्या लिखा हुआ है अप्रैल 10 को, cheque received for rupees fifteen thousand from Q in full settlement of his account. Sir Q का अमाउंट तो बता नहीं रखा, ये रहा बेटा क्यू का अमाउंट कितना है, 16,000 रुपए। 16 की जगह उसने दिए कितने, 15, और वो भी चेक दिया है अपने को। और अप्रैल 12 की नेक्स्ट एंट्री में देखो क्या लिखा हुआ है कि cheque received from Q deposited into bank. Q से जो चेक रिसीव्ड हुआ उसको बैंक में भी हमने डिपॉजिट करवा दिया है, तो 12 को डिपॉजिट करवाया है। और आपको चेक के एंट्री समझाई थी, चेक अगर सेम डे डिपॉजिट नहीं करवाए तो हम लोग cheque in hand account open करते हैं। तो अभी फटाफट से इसको रिकॉर्ड करते हैं। तो एंट्री क्या बन जाएगी, cheque in hand account debit और जितना डिस्काउंट है वो डिस्काउंट अकाउंट, और टू देने वाला कौन है, क्यू। कितना कितना आ रहा है, फिफ्टीन थाउजेंड का चेक आ गया, वन थाउजेंड डिस्काउंट हो गया और सिक्सटीन थाउजेंड का क्यू को क्रेडिट कर देंगे क्योंकि क्यू गिवर है। चलो उसके बाद में देखना नेक्स्ट एंट्री। नेक्स्ट एंट्री है अप्रैल ट्वेल्व की, और कह रहा है कि ये जो चेक था उसको बैंक में जमा करवा दिया, तो बैंक में बैलेंस बढ़ेगा, बैंक अकाउंट डेबिट, और ये चेक हमारे से वापस जा रहा है तो टू चेक इन हैंड, इसको कर देंगे क्रेडिट फिफ्टीन थाउजेंड से। सर डिस्काउंट का कुछ, डिस्काउंट तो बेटा एक बार रिकॉर्ड हो गया, डिस्काउंट का बैंक को क्या मतलब, बैंक तो चेक कितने का जमा करेगा, फिफ्टीन थाउजेंड का, तो bank to cheque in hand. और यही अगर हम लोग सेम डे जमा करवा देते इस चेक को तो यहाँ पे सीधा बैंक ही आ जाता और ये एंट्री करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। ठीक है, चलिए उसके बाद अप्रैल फिफ्टीन की एंट्री देखते हैं। अप्रैल फिफ्टीन की एंट्री है, goods worth rupees twenty thousand were distributed as free sample. Free sample में गुड्स डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, फ्री सैंपल की जगह पे कौन सा अकाउंट ओपन करेंगे, एडवर्टाइजमेंट अकाउंट डेबिट, कितने रुपए का अमाउंट है, ट्वेंटी थाउजेंड, और टू क्रेडिट क्या करेंगे, गुड्स जा रहे हैं, हमने कैश में एडवर्टाइजमेंट नहीं किया, क्या है, गुड्स जा रहे हैं। और अब याद करो वो जो सिचुएशंस हमने डिस्कस की थी कि जब भी गुड्स का अदर देन सेल यूज हो, गुड्स सेल के अलावा अगर चले जाए तो फिर हम लोग उसकी जगह पे कौन सा अकाउंट क्रेडिट करते हैं, परचेज अकाउंट ही क्रेडिट कर देते हैं, क्योंकि परचेज को रिड्यूस करना है। और कौन कौन सी सिचुएशंस थी वो, वो सिचुएशंस थी अपने पास पांच छह सिचुएशंस हमने डिस्कस की थी। मालिक गुड्स घर पे लेके चला जाए, drawing by the owner, loss by fire या लॉस बाय थेफ्ट, और ये किए फ्री डिस्ट्रीब्यूशन, और एक हो गया आपका चैरिटी ऑफ गुड्स, और एक आपने सैलरी दे दी वर्कर को गुड्स के अंदर। तो उन सारी सिचुएशन के अंदर हम लोग जो अकाउंट क्रेडिट करते हैं वो अकाउंट है परचेज अकाउंट। स्पेशल सिचुएशंस हमने डिस्कस की थी ये, ठीक है। तो परचेज अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड से। उसके बाद में नेक्स्ट ट्रांजेक्शन है आपका कैश सेल्स है टेन थाउजेंड की, out of which eight thousand deposited into bank. तो यानी कि आपने जब सेल्स किया तो कैश आया और क्या आया, बैंक में बैलेंस इंक्रीज हुआ। कैश में कितना डेबिट करेंगे, टू थाउजेंड, और बाकी का कहाँ चला जाएगा, बैंक के अंदर। और टू गुड्स जा रहे हैं, क्रेडिट करो टू सेल्स अकाउंट।
टेन थाउजेंड से। क्लियर है? और उसके बाद में ये एंट्री है आपकी अप्रैल एटीन की। फिर अगली एंट्री है अप्रैल ट्वेंटी की। लिखा हुआ है sold goods to Chanda costing rupees fifteen thousand at twenty percent profit, और कुछ भी लिखा हुआ नहीं है। ट्वेंटी परसेंट किस पे देना है कुछ नहीं पता है, तो ट्वेंटी परसेंट कॉस्ट पे कैलकुलेट करेंगे। तो पंद्रह हजार का बीस परसेंट कितना हो गया, तीन हजार। और हमें अकाउंट्स के अंदर जब भी गुड्स सेल करते हैं तो सेलिंग प्राइस पे एंट्री की जाती है, तो सेलिंग प्राइस पे एंट्री कर लो फटाफट से। चंदा रिसीवर है, गुड्स दे रहे हैं उसको, टू सेल्स अकाउंट, और कितने पे रिकॉर्ड करेंगे, सेलिंग प्राइस पे, जो कि है एटीन थाउजेंड। सर एक चीज तो आपने बताई नहीं सर, यहाँ पे जैसे ही ये कंप्लीट होता है, यहाँ पे पता है हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग कैरी फॉरवर्ड करते हैं यहाँ पे इसकी टोटलिंग करके। अभी मैं कर नहीं रहा हूँ, ये टोटल करके इसको कैरी फॉरवर्ड करते हैं नेक्स्ट पेज के लिए। और यहाँ पे सबसे ऊपर पहले क्या लिखा जाता है, ब्रॉट फॉरवर्ड, और वो टोटल जो करते हैं वो यहाँ लेके आते हैं। उसके बाद यहाँ फिर से कैरी फॉरवर्ड करते हैं, सी एफ शॉर्ट में लिख देते हैं कैरी फॉरवर्ड, और फिर उसको वापस नेक्स्ट पेज पे ब्रॉट फॉरवर्ड कर लेते हैं। चलिए ये अपने स्पेस यहाँ पे ओवर हो गया, तो एक काम करते हैं, मैं यहाँ पे स्पेस बनाता हूँ, यहाँ पे हम लोग, अ, आगे का क्वेश्चन सोल्व करते हैं, इसको हटा देता हूँ, ठीक है। चलो ये अपना हो गया चंदा वाला ट्वेंटी फोर्थ तक हो गया ना, सॉरी ट्वेंटी तक हो गया। उसके बाद देखना ट्वेंटी फोर्थ एंट्री भी काम की है, चंदा बिकेम इंसॉल्वेंट। सर ये क्या हो गया, ये बेटा इंसॉल्वेंट हो गई चंदा, तो मैंने तो चंदा को सामान बेचा और चंदा क्या हो गई, चंदा तो दिवालिया हो गई। और आपको पता है जब दिवालिया होता है तो क्या हो जाता है, फिर पैसा मिल पाएगा क्या पूरा? नहीं मिल पाएगा। जितनी उसकी प्रॉपर्टीज है उतना पैसा लो, बाकी का पैसा डूब गया। और जब डूब जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, याद आ रहा है, bad debts, that is bad debts. तो चंदा का जैसे ही पैसा डूबा वो पैसा हो गया अपना बैड डेट्स। डूबे हुए पैसे को हम लोग रिकॉर्ड करते हैं बैड डेट्स, और बैड डेट्स हमारे लिए क्या है, लॉस। तो क्या लिखा हुआ है, बिकेम इंसॉल्वेंट एंड सिक्सटी पैसे इन ए रूपी, सिक्सटी पैसे in a rupee, that means sixty percent amount, जितने रुपए लेने थे उसका सिक्सटी परसेंट डूब गया। Could be received from his estate by cheque, cheque से अपने को कितने रुपए मिल पाए, सिक्सटी परसेंट मिल पाए, बाकी के पैसे हो गए डूब। तो चलो इसकी एंट्री करते हैं। सर ये चंदा तो डुबा गई अपने को। हाँ बेटा हाँ, बैंक अकाउंट डेबिट, और जितना पैसा डूब गया उसके लिए क्या लिखेंगे, बैड डेट्स अकाउंट डेबिट। देखो सबसे पहले तो ये देखो कि पैसा रिसीव कितना हो रहा है, तो 60 पैसे, तो 60 पैसे कैलकुलेट कर लेते हैं, 18,000 इंटू 60%, तो ये आपका हो गया 10,800। बाकी का डिफरेंस अमाउंट है वो आपका क्या हो गया, लॉस। तो लॉस को क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। पहले तो जितना रिसीव हो रहा है डेबिट व्हाट कम्स इन, तो बैंक के अंदर जितना रिसीव हो रहा है वो डेबिट करो, जितना डूब गया पैसा वो लॉस है इसलिए उसको डेबिट करो बैड डेट्स नाम से। और टू ये गिवर कौन है, चंदा, तो चंदा को क्रेडिट करो 18,000 से। अब एक क्वेश्चन बच्चों के माइंड में आ रहा है, आ रहा है, क्या आ रहा है सर, यहाँ पे बैंक क्यों लिख दिया सीधा, चेक इन हैंड क्यों नहीं लिखा? इस क्वेश्चन में तो लिखा हुआ नहीं है कि सेम डे डिपॉजिट किया है, तो क्या पता हो सकता है 4 दिन बाद किया होगा। तो ये लिखो लॉजिक पॉइंट कि जब भी अपने को क्लियर नहीं हो सके सिचुएशन में, और ना ही पीछे की एंट्रियां 28 और 30 ये दोनों एंट्रीज भी चेक करो, उस चेक के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं है इन दोनों डेट के अंदर भी। इसका मतलब एज्यूम कर लेंगे कि चेक को सेम डे ही डिपॉजिट करवा दिया है। सर ऐसा क्यों एज्यूम किया? क्योंकि बेटा कोई भी रैशनल आदमी चेक को अपने पास नहीं रखता है, उसको बैंक में कन्वर्ट करवाता है। क्लियर है? तो यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन नहीं थी इसलिए मैंने एज्यूम कर लिया कि चेक सेम डे ही जमा हो गया, इसलिए मैंने cheque in hand account open नहीं किया। चलो नेक्स्ट एंट्री है, Raja withdrew rupees two thousand for private use and four thousand for office use. Raja ने बैंक से, फ्रॉम बैंक, राजा ने 2000 रुपए प्राइवेट यूज के लिए। सर राजा कौन है? राजा तो राजा स्टोर है, तो राजा कौन है? मालिक है। तो मालिक ने जब पैसे निकाले हैं तो कौन सा अकाउंट लिखते हैं? ड्राइंग अकाउंट डेबिट। और जितने पैसे बिजनेस के अंदर आ रहे हैं ऑफिस यूज के लिए तो कैश अकाउंट डेबिट। और पैसे निकल कहां से रहे हैं, गिवर कौन है इस बार? बैंक अकाउंट गिवर है। अमाउंट है वो अपने फिल कर देते हैं, कितना कितना है, 2000 एंड 4000। और आपके बैंक के अंदर से कितने पैसे चले जाएंगे, 6000। तो ये एंट्री बन जाएगी एक साथ। इस एंट्री को, ये जो ऐसी एंट्रीज होती है जिसके अंदर दो अकाउंट डेबिट होते हैं या दो क्रेडिट होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं कॉन्ट्रा एंट्रीज। चलिए हम लोग पहुंच चुके हैं लास्ट एंट्री पे, अप्रैल 30 पे। ये हो गई आपकी 28 की। तो अप्रैल 30 पे क्या एंट्री है, paid salary rupees four thousand and rent rupees six thousand. Salary अपने लिए क्या है, एक्सपेंस है, तो डेबिट ऑल एक्सपेंसेस।
रेंट अपने लिए क्या है सर? रेंट भी एक्सपेंस है तो डेबिट करो रेंट को भी। उसके बाद में इनको पे करने के लिए आपने क्या दिया? चेक, तो पैसा कैश की जगह चेक से जा रहा है तो क्रेडिट करो बैंक अकाउंट को। डेबिट हो गया फोर थाउजेंड से, सिक्स थाउजेंड से, और ये क्रेडिट कर देंगे टेन थाउजेंड से। ये आपका क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। हाँ, इसके अंदर हम लोगों ने कुछ जो है नरेशंस है वो स्किप कर दिए हैं। आपको हर एंट्री के बाद में एक एक्सप्लेनेशन, शॉर्ट के अंदर एक एक्सप्लेनेशन लिखना होता है, जिसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है। आप अपने हिसाब से कुछ नरेशन लिख सकते हो, आपको लिखना चाहिए होता है, ठीक है। चलो, ये तो था एक सिंपल सा क्वेश्चन। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। और जर्नल है सर, जर्नल पे इतना फोकस क्यों है? क्योंकि जर्नल बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जब तक आपको ये चैप्टर एंट्रीज बनाना अच्छे से नहीं आएगा, आगे के चैप्टर्स के अंदर कहीं ना कहीं छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स आती रहेगी। इसलिए तो जर्नल बेटा इतना इंपॉर्टेंट है, ये आपको देखो कैसे कैसे इतना इंपॉर्टेंट मैं इसको बोल रहा हूँ, ये आप देखो। टीचर ने बच्चे को पूछा, बेटा जर्नल आता है? और बच्चा बोलता है नहीं। तो फिर देखना टीचर की शक्ल कैसी हो जाती है। चलो, तो ये तो जोक था। जर्नल मतलब कहने का मतलब ये है कि जर्नल इतना इम्पोर्टेंट है कि अगर आपको जर्नल नहीं आता है तो आप लोग मेरे पेपर का सामना कैसे करोगे? अगर अकाउंट्स का पेपर का आपको सामना करना है, उसका चैलेंज लेना है, तो आपको जर्नल आना तो मस्ट है, ठीक है। तो अभी तो हमने बेसिक journal entries कुछ एक समझी है, प्रैक्टिस आपको करनी है, बहुत सारी प्रैक्टिस करिए जर्नल के अंदर। और ये चैप्टर जितना स्ट्रोंग होगा उतना ही अपना आगे बहुत फ़ायदा मिलने वाला है, ठीक है। प्रैक्टिस करेंगे सब लोग? हाँ सर, हाँ हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.